दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel teacher Rahmat में हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम टेस्ट सीरीज फोर के टोटल सौ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक से सौ तक जो भी सवाल आते हैं सभी के सॉल्यूशन और एक्सप्लेनेशन हम आपको विस्तार से समझाएंगे। इससे पहले हम तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसके लिंक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हासिल कर सकते हैं। हालांकि हमारे टेस्ट सीरीज के वीडियो जो हैं सब प्राइवेट हैं, जिसे पाने के लिए आपको इंडिविजुअली हमसे संपर्क करना होगा। हम टेस्ट सीरीज के प्राइवेट वीडियो के अलावा हम आपको कंप्लीट पीडीएफ और प्रिंटेड नोट्स भी उपलब्ध कराएंगे, जिससे आप दक्षता परीक्षा की बेहतर तैयारी कर पाएंगे और आपकी सफलता सुनिश्चित हो पाएगी। तो आइए बगैर किसी देरी के हम वीडियो की शुरुआत करते हैं, एक एक प्रश्न को सॉल्व करते हैं।
पहला सवाल है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? स्त्रीलिंग का मतलब होता है जो नारी जाति का बोध कराए। वाक्य में प्रयोग द्वारा आप स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की पहचान कर सकते हैं। वह मेरा सहारा है, मेरा बतलाता है कि सहारा पुल्लिंग है। इसी प्रकार सूचीपत्र और सियार को भी आप पुल्लिंग पाएंगे, लेकिन परिषद जो होता है स्त्रीलिंग होता है। सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, मनाह जोड़ भाव, ये संधि विच्छेद जो है विसर्ग संधि है, ये जोड़ने पर क्या बनेगा? ऐसे में यह जो अह का सिंबल है, विसर्ग का सिंबल है, यह ओकार में बदल जाता है, यानी मनोभाव सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? जातिवाचक का मतलब होता है ऐसी संज्ञा जो पूरी जाति का बोध कराए। जवान से पूरी जाति का बोध होता है, बालक से लड़के के पूरी जाति का बोध होता है। मनुष्य तो अपने में एक जाति ही है, किसी विशेष मनुष्य की बात नहीं की जा रही है। लेकिन सुंदर किसी जाति को नहीं बल्कि सुंदरता को, विशेषता को बतलाता है। यह कोई जातिवाचक संज्ञा नहीं है, यह एक विशेषण है। अगला सवाल है चार नंबर, महाभोज रचना की प्रधान समस्याओं को उजागर करने वाले विकल्प को सुनिए। महाभोज जो एक रचना है, इसमें प्रधान समस्या क्या था? आप जब गौर करेंगे, कहानी आपको याद होगा, तो आप पाएंगे कि इसमें जो सबसे प्रधान समस्या था वो राजनीतिक समस्या था। राजनीति के इर्द गिर्द ही पूरी रचना घूम रही है। सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला सवाल है, संधि विच्छेद से ही लिया गया है, निह जोड़ विकार, यानी विसर्ग संधि में निह जोड़ विकार को आपस में जोड़ने पर क्या प्राप्त होगा?
निह जोड़ विकार, जब उपसर्ग के बाद हर्षी की मात्रा हो तो यह रेप में तब्दील हो जाता है। निह जोड़ विकार निर्विकार आता है। सही जवाब है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है छह नंबर, कामयानी किस प्रकार का ग्रंथ है? कामयानी ग्रंथ जो है ये महाकाव्य है। अगला क्वेश्चन है सात नंबर, गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि ने किया? गागर में सागर ये भरने का कार्य बिहारी कवि ने किया है। अगला क्वेश्चन है कपाल का समानार्थी शब्द क्या है? समानार्थी का मतलब होता है ऐसा शब्द बतलाइए जिसका अर्थ समान हो। कपाल को आप सर भी कहते हैं, माथा भी कहते हैं, यानी हमारा जो सर है वो कई बार कई जगहों पर कपाल के नाम से भी पुकारा जाता है। अगला क्वेश्चन है नौ नंबर, निरुत्तर का सही संधि विच्छेद क्या होगा? निरुत्तर का सही संधि विच्छेद हो जाएगा निह जोड़ उत्तर, यह भी विसर्ग संधि है। अगला क्वेश्चन है दस नंबर, इसमें शुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है। चार ऑप्शन है, चारों में तीन जो है गलत लिखा हुआ है, एक सही है। दीर्घायु को जब आप लिखेंगे तो द में दीर्घ ई की मात्रा होगी, य में हर्ष उ की, और दी के बाद र का पहले उच्चारण है फिर घ का, इसलिए रेप का सिंबल आ जाएगा। सही जवाब है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फूल का पर्यायवाची नहीं है। फूल का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? आप ऐसे शब्द की तलाश करें जो इसका मीनिंग फूल नहीं हो, क्योंकि पर्यायवाची का मतलब ही होता है ऐसा शब्द जिसका मीनिंग समान हो। फूल को सुमन भी कहा जाता है, पुष्प भी कहा जाता है, कुसुम भी कहा जाता है, लेकिन तनुजा नहीं कहते, इसलिए फूल का पर्यायवाची तनुजा नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर, अल्पसंख्यक का विलोम क्या होगा? अल्पसंख्यक का ठीक उल्टा यानी विलोम विपरीतार्थक हो जाएगा बहुसंख्यक। अल्प का मतलब होता है कम, बहु का मतलब होता है बहुत ज्यादा, अधिक, यानी अल्पसंख्यक बहुसंख्यक एक दूसरे के विलोम है। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, अवनत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, यानी अवनत में कौन से उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उपसर्ग बोलते हैं ऐसे शब्द को जो किसी शब्द के पहले जुड़ता है और शब्द को नया मीनिंग देता है। जब आप गौर करेंगे तो इसमें अव उपसर्ग जुड़ता है और नया शब्द अवनत बनाता है। इसका मूल शब्द जो है केवल और केवल न त नत है।
चौदह क्वेश्चन है जिसमें शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। चार ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, इसमें तीन जो है गलत है, एक सही है। श्रृंगार जो होता है सरस से लिखाता है और र का उच्चारण इसमें आता है और अनुस्वार आता है, यानी सही हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, हाथ को हाथ न सूझना का अर्थ क्या होता है? यह एक बहुत ही प्रचलित मुहावरा है, हाथ को हाथ न सूझना कहने का मतलब है घना अंधेरा होना। बरसात के दिनों में जब बहुत ज़्यादा अंधेरा होता है तो हाथ को भी हाथ नहीं सूझता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकर्षण का विलोम शब्द क्या होगा? आकर्षण का ठीक उल्टा होता है विकर्षण। जब कोई एक दूसरे की तरफ आता है तो उसे आकर्षित कहते हैं, एक दूसरे से जब दूर भागता है तो उसे विकर्षण कहते हैं। फिजिक्स में भी आकर्षण विकर्षण आपने पढ़ा होगा। इसकी परिभाषा ठीक एक दूसरे के उल्टे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इस वाक्य में से किस कारक का चिन्ह है? कारक वाले क्लास में मैंने सभी चिन्हों से आपको अवगत कराया था। कर्ता का ने होता है, कर्म का को होता है। इसी प्रकार से ये दो के लिए प्रयोग होता है, एक अपादान के लिए, एक करण के लिए। अपादान का मतलब होता है अलग होना। आप देखें वृक्ष से पत्ते अलग हो रहे हैं, गिर रहे हैं, इसलिए से जो कारक है अपादान कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, निम्न में किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है? प्रत्यय उसे कहते हैं जो किसी मूल शब्द के बाद में लगकर नया शब्द बनाता हो। आप उस शब्द को तलाशिए जो किसी मूल शब्द में लगकर नया मीनिंगफुल शब्द बनाया हो। जब आप ऑप्शन पर गौर करेंगे तो आप देखेंगे कि जादू में जब गढ़ लगता है तो नया शब्द जादूगर बनता है, इसलिए जादूगर में गढ़ प्रत्यय लगा और नया शब्द बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं? धातु या शब्द के अंत में जोड़े जाने वाले को प्रत्यय कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, थाली का बैगन से क्या अभिप्राय है? थाली का बैगन का अर्थ होता है, यह एक लोकोक्ति है, इसका मतलब होता है सिद्धांतहीन व्यक्ति। थाली का बैगन वैसे व्यक्ति को कहते हैं जो अपने रूल के अनुसार नहीं चलता हो। अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? हिंदी भाषा जो है यह देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर, वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला जो होता है अ आ क ख ग घ ज्ञातक होता है। वर्णमाला असल में वर्णों का व्यवस्थित समूह है। इसी वर्णों के मेल से शब्द बनता है, इसी वर्णों से सब कुछ बनता है, यानी वर्णमाला वर्णों का व्यवस्थित समूह है। अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर, सावधानी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय क्या है? सावधान एक मूल शब्द है, इसमें प्रयुक्त प्रत्यय ई है, क्योंकि दीर्घ ई लगकर ही सावधान को सावधानी बनाता है। सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर, निम्न में कौन सा शब्द देशज है? देशज का मतलब होता है जो देश की बोलचाल में प्रयोग आता हो। जब आप गौर करेंगे इन शब्दों को तो लोटा जो है देशज होगा, क्योंकि हमारे देश का ये शब्द है, हमारे देश की बोलचाल में इसका प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, समान अर्थ वाले शब्द को क्या कहते हैं? जो समान अर्थ वाले शब्द होते हैं ये पर्यायवाची शब्द, समानार्थी शब्द कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, संज्ञा की पुनरावृत्ति दूर करने के लिए संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? अगर हम कोई शब्द कहें कि राम पढ़ता है, राम आता है, राम खाता है, ये राम एक संज्ञा है, इसकी हम पुनरावृत्ति कर रहे हैं। हम अगर चाह लें कि हम राम का नाम एक ही बार बोलेंगे, बार बार नहीं बोलेंगे, तो हम जिस शब्द का प्रयोग करेंगे वह सर्वनाम कहलाएगा। उदाहरण के लिए राम एक लड़का है, वह पांचवी कक्षा में पढ़ता है, उसका घर मुजफ्फरपुर है, वह एक अच्छा लड़का है। बार बार जो हम वह का प्रयोग कर रहे हैं इसी वह को सर्वनाम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, खाने योग्य पदार्थ क्या कहलाते हैं? ऐसे पदार्थ जिसे हम खा सकते हैं वो खाद्य कहलाते हैं। यहाँ भी आप खाद्य देख रहे हैं, यहाँ भी खाद्य देख रहे हैं, लेकिन इसका अर्थ होता है खाने योग्य। इस खाद्य वो खाद्य है जो आप खेतों में उपयोग करते हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, एक्स बटा टू बराबर वन बटा टू, इसमें एक्स का वैल्यू क्या होगा? आप नीचे दो देख रहे हैं, दोनों में दो है इसलिए दो से दो कट जाएगा, एक्स का वैल्यू वन आता है। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर, किसी आकृति की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सभी आपस में बराबर होती है, वह आकृति कौन है? ये आकृति घन है। आपने लूडो का छक्का देखा हो, चाहे कोई भी घनाकार आकृति देखा हो, जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई आपस में बराबर है। उदाहरण के लिए हम एक फिगर बना रहे हैं जो पूरा पूरी घन न बने, लेकिन लगभग लगभग ज़रूर बनेगा। इस आकृति को आप देख रहे हैं, इसमें हमने लंबाई को, चौड़ाई को, ऊंचाई को, सभी को एक दूसरे के बराबर दिखलाया है। ऐसे ही आकृति को घनाकार आकृति कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच हजार पाँच सौ पचपन को अंकों में लिखना है।
आइए हम इसे लिखकर दिखलाते हैं। 5555 को अंकों में लिखने के लिए हमने 5500 और 55 को अलग-अलग लिखा, फिर तीनों को आपस में जोड़ दिया। सही जवाब आपके सामने आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है 31 नंबर, निम्न में कौन आरोही क्रम में व्यवस्थित है? आरोही क्रम का मतलब होता है छोटे से बड़े की ओर। सबसे पहले छोटी संख्या को लिखेंगे, फिर बड़ी को, उससे बड़ी को, फिर सबसे बड़ी को। इसे दूसरे शब्दों में बढ़ते क्रम भी कहते हैं। हमने सबसे पहले 22 लिखा, फिर 222, फिर 2222, फिर 22222। ये जो है बढ़ रहा है। अगला क्वेश्चन है 32 नंबर, बिजली के एक बल्ब की कीमत 75 रुपया है तो 6 बल्ब की कीमत कितनी होगी? एक बल्ब का जब 75 है तो 6 बल्ब का कीमत निकालने के लिए हम 75 को 6 से गुना करेंगे। जब आप 75 को 6 से गुना करेंगे तो आपको 450 आएगा। छः पंचे तीस के जीरो हासिल तीन, छः सत्ते बयालीस, तीन पैंतालीस। सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है 33 नंबर, दस हजार है, एक सैकड़ा है, जीरो दहाई है, एक इकाई है। इसे अंकों में लिखना है। आइए हम लिखकर दिखलाते हैं। दस हजार, एक सैकड़ा, जीरो दहाई, एक इकाई को अंकों में लिखने के लिए हमने दस हजार लिखा है। उसके बाद एक सैकड़ा को एक सौ लिखा है, जीरो दहाई को जीरो, एक इकाई को एक, क्योंकि इकाई में एक से, दहाई में दस से, सैकड़ा में सौ से, हजार में हजार से गुना करते हैं। उसके बाद सबको आपस में जोड़ेंगे तो आ जाएगा दस हजार एक सौ एक। अगला क्वेश्चन है 34 नंबर, 936 में 3 के स्थानीय मान और जातीय मान में अंतर बतलाइए। स्थानीय मान उसे कहते हैं जो इसके स्थान के अनुसार बदलता रहता है। 3 जब दहाई के स्थान पे हो तो इसका स्थानीय मान 30 हो जाएगा। 3 के दाईं ओर एक अंक है इसलिए 3 पर एक जीरो बैठाएंगे। लेकिन जातीय मान किसी भी वैल्यू का वही होता है जो वो दिखता है, यानी इसे फेस वैल्यू कहते हैं। 3 का जातीय मान 3 ही हो जाएगा। 30 में से 3 को घटाएंगे 27 प्राप्त होगा। सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है समतल आकृति में क्या नहीं होता? जो समतल आकृति होता है उसमें आयतन होता है या नहीं, क्षेत्रफल होता है या नहीं, लंबाई होता है या नहीं, परिमाप होता है या नहीं। ये जो आकृति आप देख रहे हैं इसे ही समतल आकृति कहते हैं। इसमें लंबाई चौड़ाई होता है लेकिन ऊंचाई नहीं होता। जब किसी आकृति में लंबाई होगा, चौड़ाई होगा तो उसमें परिमाप भी होगा, क्योंकि परिमाप कहते हैं इसके चारों ओर की लंबाई और चौड़ाई के योगफल को।
लंबाई और चौड़ाई होगा तो क्षेत्रफल भी होगा, क्योंकि लंबाई और चौड़ाई के बीच का जो क्षेत्र है यही क्षेत्रफल कहलाता है। लेकिन आयतन कहते हैं लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के बीच का क्षेत्र। इसमें ऊंचाई का अभाव है, इसलिए आयतन का भी अभाव है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है छत्तीस नंबर, निम्नलिखित में किस भिन्न का मान अधिकतम होता है? जब आप इस तरह देखेंगे कि अंश का वैल्यू सेम है तो अधिकतम भिन्न पता करने के लिए आप उस हर की पहचान करेंगे जिसका वैल्यू सबसे छोटा है। सात चार तीन दो में सबसे छोटा दो है, इसलिए सबसे अधिकतम मान वाला भिन्न एक बटा दो होगा। अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर, एक सप्ताह में कुल कितने घंटे होते हैं? एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। जब आप सात को चौबीस से गुना करेंगे तो सात चौके अट्ठाईस के आठ हासिल दो, सात दूनी चौदह दो सोलह, एक सौ अड़सठ घंटे प्राप्त होते हैं। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है थर्टी एट, तीन दशमलव एक पाँच, तीन दशमलव जीरो पाँच, तीन दशमलव पाँच जीरो, तीन दशमलव पाँच पाँच, इनमें सबसे बड़ा कौन है? सबसे बड़ा देखने के लिए आप दशमलव के दाएं साइड देखें, क्योंकि बाएं साइड सब सेम है। और दाएं साइड की बात करें तो पचपन जो है पचास पाँच पंद्रह से बड़ा होता है। सही जवाब है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनचालीस नंबर, पाँच बटा तेरह प्लस तेरह बटा पाँच का वैल्यू क्या होगा? ये बट्टा पर का जोड़ है, आइए हम इसे सॉल्व करके दिखलाते हैं। पाँच बटा तेरह, तेरह बटा पाँच को जब आपस में जोड़ेंगे तो पाँच और तेरह का एलसीएम पैंसठ होता है। तेरह से पैंसठ को भाग देते हैं पाँच बार में और पाँच को पाँच से गुना करते हैं पच्चीस आता है। इसी प्रकार हम पाँच से पैंसठ को भाग देंगे तो तेरह आएगा, तेरह गुने तेरह एक सौ उनहत्तर आता है। पच्चीस और एक सौ उनहत्तर को जोड़ने पर वन नाइन्टी फोर आता है, यानी जब हम दोनों को जोड़ेंगे तो एक सौ चौरानवे बट्टा पैंसठ आएगा, तो सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है चालीस नंबर, निम्न में वर्ग संख्या कौन है? वर्ग संख्या उसे कहते हैं जो किसी संख्याओं का वर्ग होता है, यानी एक संख्याओं को उसी संख्या से जब गुना किया जाता है तो वर्ग संख्या प्राप्त होता है। तीन सौ तैंतालीस हो चाहे एक सौ पच्चीस हो चाहे एक सौ ग्यारह, किसी संख्या का यह वर्ग नहीं है। लेकिन एक सौ इक्कीस जो है एक वर्ग संख्या है जो ग्यारह को ग्यारह से गुना करने पर प्राप्त होता है।
अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, एकलौता सम अभाज्य संख्या कौन है? एकलौता जो सम अभाज्य संख्या है वो दो है। दो के बाद की जो भी सम संख्या हो इसमें कोई अभाज्य नहीं है, क्योंकि यह संख्या अपने और एक के अलावा दूसरी संख्याओं से विभाजित है। और अभाज्य संख्या का मैंने जो परिभाषा बतलाया था वो यही कहा था कि खुद को और एक को छोड़कर किसी अंश से यह विभाजित नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है बयालीस नंबर, किसी एक संख्या को उसी संख्या से तीन बार जब गुना किया जाता है तो क्या प्राप्त होता है? घन संख्या प्राप्त होता है। वर्ग संख्या को उसी संख्या से दो बार गुना करने पर प्राप्त होता है। सम संख्या कहते हैं दो से जो भाग लग जाए, विषम संख्या कहते हैं जो दो से ना कटे। अगला क्वेश्चन है 43, किसी भी संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक दी गई संख्याओं से बड़ा होता है या बराबर होता है, क्योंकि लघुत्तम का मतलब ही होता है मिनिमम। अगला क्वेश्चन है 44, निम्नलिखित में कौन सही है? यहाँ पर बड़ा और छोटा का सैम्बल है, आप सैम्बल पर देखकर बतलाएं कौन सही है कौन गलत है। आप देख पा रहे होंगे कि छः को छोटा बतलाया गया है, यहाँ बत्तीस को छोटा बतलाया गया है, यहाँ 0.51 को 0.15 से छोटा बतलाया गया है, लेकिन सही ऑप्शन जो है वो ए है। अगला क्वेश्चन है 45 नंबर, बाईस बटा सात को दशमलव में बदलने पर क्या प्राप्त होगा? जब बाईस बटा सात को दशमलव में बदलेंगे तो 3.14 आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 46, 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का व्यास पता कीजिए। एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या 8 सेंटीमीटर है, जब हम इसका व्यास पता करेंगे तो 8 को हम दो गुना कर देंगे, क्योंकि व्यास जो होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47, वर्गाकार खेत के चारों ओर दौड़ लगाने पर रहीम को 160 मीटर दूरी तय करना होता है, खेत की लंबाई बताएं। आइए इसे हम सॉल्व करते हैं। 47 नंबर क्वेश्चन को आप देख रहे होंगे, वर्ग की जो भुजा होती है आपस में बराबर होती है। हम एक सांकेतिक वर्ग बना रहे हैं, सपोज कीजिए कि इसकी लंबाई हो चौड़ाई हो सबको आपस में जोड़ने पर 160 मीटर आ रहा है, तो खेत की लंबाई क्या होगी? यानी इसका जो लंबाई चौड़ाई आपस में बराबर है, यानी 4a इसका जो है परिमाप हो गया। 4a का वैल्यू 160 है, तो a का वैल्यू प्राप्त करने के लिए हम 160 को 4 से भाग देंगे तो 40 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, निम्न में कौन झुंड में नहीं रहते हैं? चींटी, मधुमक्खी, बंदर, गाय। नॉर्मली पालतू जानवर जो होते हैं वो झुंड में नहीं रहते हैं, वो अकेले भी रहते हैं, उसे सिर्फ आवश्यकता होती है लालन पालन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुबनी चित्रकला का संबंध कहाँ से है? मधुबनी जो है बिहार का एक जिला है, इसलिए इसका संबंध बिहार से है। निम्न में कौन ज्यादा देर तक सोता है? चार जानवर है, इसमें ज्यादा देर तक कौन सोता है? आइए हम चार्ट के माध्यम से समझाते हैं। दोस्तों जिराफ जो है दिन में दो घंटे सोता है, वहीं गाय दिन में चार घंटे, बिल्ली जो है दिन में बारह घंटे सो जाती है, अजगर दिन में अठारह घंटे सोता है। आप समझ पा रहे होंगे ज्यादा देर तक कौन सोता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्यावन, धातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं? धातुओं के जो ऑक्साइड होते हैं वो अम्लीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ है? Jim Corbett national park Uttarakhand में अवस्थित है। इनमें कौन आकाशीय पिंड नहीं है? मंगल, बुध, शनि ये सब ग्रह है, आकाशीय पिंड है, लेकिन सीरियस जो है आकाशीय पिंड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में मनाया जाने वाला हरेला पर्व किससे संबंधित है? हरेला पर्व जो होता है वह पौधारोपण से संबंधित है। इसमें पौधे को रोपा जाता है और त्यौहार मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचपन नंबर, त्वचा कैंसर किन किरणों से होता है? त्वचा कैंसर जो होता है वह पराबैंगनी किरणों से होता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन नंबर, पौधों और जंतुओं में जनन के कितने तरीके हैं? पौधों और जंतुओं में जनन जो होता है वो दो तरीके से होता है। पहला है लैंगिक जनन, दूसरा है अलैंगिक जनन। लैंगिक जनन में मेल और फीमेल दोनों अलग-अलग होते हैं और आपस में मिलने से बच्चे होते हैं। और लैंगिक जनन में मेल और फीमेल एक ही पौधे में होते हैं। खास तौर से जंतुओं में अमीबा, हाइड्रा में ये अलैंगिक जनन होता है, बाकी सब में लैंगिक जनन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तावन, एक पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं की संख्या को कौन निश्चित करते हैं? पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादक भी होते हैं, उपभोक्ता भी होते हैं। कौन कितने होंगे, किसकी संख्या कितनी होगी, ये सब डिपेंड करता है उसके जलवायु संबंधी कारक पर, क्योंकि जलवायु के अनुसार ही लोग एक दूसरे पर भोजन के लिए डिपेंड रहते हैं। आप रेगिस्तान में देख लीजिए, वहाँ पेड़ पौधे नहीं हैं, उत्पादक की कमी है, इसलिए वहाँ के उपभोक्ता भी अलग तरह के हैं जो कांटों को खाकर ही अपना भरण पोषण कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बल के बारे में, फोर्स के बारे में लिखा हुआ है कि बल क्या होता है, इसमें क्या-क्या होता। किसी भी चीज़ को जब आप धक्का देंगे उसे ही बल कहते हैं। इसमें एक परिमाण होता है, कितनी धक्का आप दे रहे हैं, दूसरा दिशा होता है, किस तरह आप धक्का दे रहे हैं। दो तरफ से धक्का देंगे अपोजिट डायरेक्शन में तो बल का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, वस्तु अपनी जगह अडिग रहेगा। लेकिन जब आप किसी एक दिशा में धक्का देते हैं तो उसका स्थान बदल जाएगा, यानी बल में परिणाम भी होता है और दिशा भी। अगला क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा की खोज किसने की? अम्लीय वर्षा की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे रॉबर्ट एंगस स्मिथ। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है साठ नंबर, पारिस्थितिक तंत्र के पादपों व प्राणियों के पारस्परिक संबंधों का आधार क्या है? पारिस्थितिक तंत्र में पादप और प्राणी पारस्परिक संबंध रखते हैं, इसका जो आधार होता है वह पोषण संबंध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रोलियम का कौन सा उत्पाद सड़क निर्माण हेतु उपयोग में लाया जाता है? पेट्रोलियम का वह उत्पाद बिटुमिन है जो सड़क निर्माण हेतु उपयोग में लाया जाता है। अगला क्वेश्चन है बासठ नंबर, डॉब्सन इकाई का उपयोग किया जाता है। डॉब्सन इकाई का उपयोग जो होता है ओजोन परत की मोटाई नापने के लिए किया जाता है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है चौसठ नंबर, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह कहलाता क्या है? उसे दृष्टि पटल कहते हैं। एक पर्दे के समान होता है जिस पर प्रतिबिंब बनता है, हमारी आंख जिसे देखती है। अगला सवाल है पैंसठ नंबर, ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत कौन है? गैर परंपरागत का मतलब होता है ऐसा स्रोत जिससे ऊर्जा तो मिलता हो लेकिन एक न एक दिन यह समाप्त हो जाएगा। यह सीमित मात्रा में हमारी प्रकृति में मौजूद है। जब आप कोयला को, पेट्रोलियम को, नाभिकीय ऊर्जा को, इन सब चीज़ों को देखेंगे तो ये सब हमारे ज़मीन से प्राप्त होते हैं। ये एक ना एक दिन समाप्त हो जाएंगे, इसलिए इसे परंपरागत स्रोत कहा जाता है। लेकिन सौर विकिरण जो होता है यह ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है। अगला क्वेश्चन है छियासठ नंबर, पारिस्थितिक तंत्र में विभिन्न रासायनिक तत्वों का प्रवाह कैसे होता है? पारिस्थितिक तंत्र में विभिन्न रासायनिक तत्वों का जो प्रवाह होता है वो चक्रीय होता है। उत्पादक हो, उपभोक्ता हो, अपघटक हो, जब एक दूसरे से मिलते हैं तो एक जाल बना देते हैं जो चक्रीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन, जीवों के मध्य भोजन प्राप्त करने के निश्चित पोषण क्रम को क्या कहते हैं? जीवों के मध्य जो भोजन प्राप्त करने का निश्चित पोषण क्रम होता है वो खाद्य श्रृंखला कहलाता है। अगला क्वेश्चन है 68, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ है? राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नागपुर यानी महाराष्ट्र में है। अगला क्वेश्चन है 69 नंबर, अवसादी चक्र में किसका प्रवाह होता है? अवसादी चक्र में खनिजों का प्रवाह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 70 नंबर, किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ है। दहन का मतलब होता है जलना, पोषक का मतलब होता है पोषण देने वाला। जब कोई चीज जलता है तो ऑक्सीजन की वजह से जलता है। जलती हुई मोमबत्ती को गिलास से ढक देंगे तो ऑक्सीजन की कमी से मोमबत्ती भूत जाएगा, यानी दहन का पोषक पदार्थ ऑक्सीजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 71 नंबर, वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू होता है क्या कहलाता है? इस ताप को ज्वलन ताप कहते हैं। ज्वलन ताप पर ही कोई पदार्थ जलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेड़ पौधे वायु प्रदूषण को कम करते हैं क्योंकि वह अवशोषित करते हैं। पेड़ पौधे वायु प्रदूषण को कम करते हैं इसलिए कि पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अवशोषित करते हैं। कब? जब वे अपना भोजन बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण के क्रम में। अगला क्वेश्चन है 73 नंबर, किस दृष्टि दोष को अवतल और उत्तल दोनों लेंसों से बने द्विफोकसी लेंस द्वारा संशोधित किया जाता है? वह दृष्टि दोष जरा दूरदृष्टिता है। जरा दूरदृष्टिता से आप द्विफोकसी लेंस के प्रयोग द्वारा संशोधित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 74 नंबर, राष्ट्रपति की नियुक्ति कितने वर्ष के लिए की जाती है? राष्ट्रपति की नियुक्ति 5 वर्ष के लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 75 नंबर, निम्नलिखित में किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफेदी करने के लिए किया जाता है? सी ए ओ एच टू का उपयोग जो है दीवारों की सफेदी करने के लिए करते हैं। अगला क्वेश्चन है 76 नंबर, निम्नलिखित में कौन केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है? प्रसार, बहुलांक, मध्यांक, मध्यमान। केंद्रीय प्रवृत्ति उसे कहते हैं जो बीचों बीच का होता है। बहुलक हो चाहे मध्यांक हो चाहे मध्यमान हो, इसका मतलब है दो वैल्यू के बीच का पार्ट। 6 और 5 के बीच में 5.5 आता है, इसे बहुलक, मध्यांक, मध्यमान कहते हैं। लेकिन प्रसार का अलग ही मीनिंग होता है, इसका मतलब होता है फैलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 77 नंबर, निम्नलिखित में से किसे मुख्य यानी अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है? हमारे शरीर में बहुत सारी ग्रंथियां हैं, लेकिन मुख्य ग्रंथि अधिकारी ग्रंथि जो है वह पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के सामाजिक विकास में डैश का विशेष महत्व है। बच्चों के सामाजिक विकास में खेल का विशेष महत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनहत्तर नंबर, सीमा एक लड़की है जो हर पाठ को बहुत जल्दी सीख लेती है। लीना एक लड़की जो है उसे सीखने में ज़्यादा समय लेती है। यानी हम दो लड़की की बात कर रहे हैं, एक सीमा की, दूसरी लीना की। सीमा बहुत जल्दी सीख लेती है, लीना जो है अधिक समय में सीखती है। यह विकास के डैश सिद्धांत को दर्शाता है। विकास के बहुत सारे सिद्धांत होते हैं, मैंने उस पर चर्चा भी किया था। यहाँ जो विकास का वैयक्तिक सिद्धांत कहलाता है, यानी सीमा और लीना की में जो वैयक्तिक विभिन्नता है, इसके कारण कोई पाठ को जल्दी सीख रही है, कोई देर से। अगला क्वेश्चन है, बच्चों का मूल्यांकन होना चाहिए। बच्चों का जो मूल्यांकन होना चाहिए सतत और व्यापक होना चाहिए, यानी सब कुछ का मूल्यांकन होना चाहिए, उसके हर पहलुओं का, और वो भी लगातार। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्यासी नंबर, प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के अनेकों उद्देश्य हैं, जिसमें भाषा संबंधी व्याकरण को पूर्णतः कंठस्थ करना यह उद्देश्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बिरासी नंबर, भाषा कौशल के संदर्भ में उचित कौन है? भाषा के चार कौशल सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये सभी एक दूसरे से संबंधित होते हैं। बच्चा पहले सुनेगा, फिर बोलेगा, फिर पढ़ता है, फिर लिखता है, यानी सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरासी नंबर, इस कहानी में पहाड़ी घाटी शब्दों का उपयोग हुआ है। पहाड़ी क्षेत्र से जुड़े हुए शब्द सोचकर लिखो, यह अभ्यास प्रश्न किसका उदाहरण है? एक शिक्षिका जो है पहाड़ी घाटी शब्दों को पढ़ाती है और बच्चों को सोचने के लिए कहती है कि तुम सोचकर लिखो। ये जो कहलाता है इस प्रकार के उदाहरण को, ये संदर्भ में व्याकरण है। हमने जो है पहाड़ी के संदर्भ में उसे व्याकरण पढ़ाया, ये संदर्भ में व्याकरण कहलाया। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, व्यक्ति में उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन जो उसके पर्यावरण के साथ अद्वितीय सामंजस्य निर्धारण करता है क्या कहलाता है? इस प्रकार के निर्धारण को व्यक्तित्व कहते हैं, यानी व्यक्ति का वह गुण जो किसी पर्यावरण में समंजन की क्षमता पैदा करता है। अंगूर खट्टे हैं यह किस प्रकार का उदाहरण है? अंगूर को खट्टा कहना यह जो है यौक्तिकीकरण उदाहरण कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छियासी नंबर, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? उच्च प्राथमिक का मतलब हुआ कक्षा छह से आठ। यहाँ जब हम भाषा शिक्षण का उद्देश्य बतला रहे हैं तो इसका जो मेन थीम है कि बच्चों में भाषा समझ होना ही चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ पढ़ने और लिखने की क्षमता भी होनी चाहिए। क्योंकि यह प्राइमरी से अपर प्राइमरी में आए हैं, इसलिए इसमें भाषा समझ के साथ साथ पढ़ने और लिखने की क्षमता आवश्यक रूप से होनी चाहिए। 87 नंबर क्वेश्चन है, स्पिनर ने भाषा सीखने की प्रक्रिया में सर्वाधिक बल दिया है। स्पिनर ने जो भाषा सीखने की प्रक्रिया में सर्वाधिक बल दिया है वह अनुकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, सतत आकलन का उद्देश्य यह जानना है कि बच्चों ने कितना सीखा है। हम लगातार मूल्यांकन करेंगे, इससे पता चलेगा कि बच्चे में कितना प्रोग्रेस हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, निम्न में कौन सा कारक मंद बुद्धि बालक के लिए आवश्यक नहीं है? मंद बुद्धि बालक उसे कहते हैं जो सामान्य बालकों से मंद बुद्धि रखते हैं। मंद बुद्धि बालकों में मौलिकता का अभाव होता है। एक छात्र जो हमेशा नई नई जानकारी के लिए स्रोत की खोज करता रहता है, वह शिक्षकों व सहपाठियों से तर्क वितर्क करता रहता है। ऐसे बालक को आप किस प्रकार का बालक कहेंगे? जिस बालक में तर्क वितर्क की क्षमता आ जाए वह प्रतिभाशाली बालक बन जाते हैं। अगला क्वेश्चन है 91, शिक्षा के संदर्भ में सामाजिकरण से क्या तात्पर्य है? सामाजिकरण का मतलब होता है सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन। यानी हम समाजीकरण की जब बात करें तो बच्चों को सामाजिक वातावरण में ढालना और समायोजित करना सिखलाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92, शिक्षण का सत्तावादी स्तर क्या है? शिक्षण का जो सत्तावादी स्तर है वो शिक्षक केंद्रित होता है। नवीनतम शिक्षा नीति में भले ही शिक्षा को छात्र केंद्रित कहा गया हो, लेकिन शिक्षण का सत्तावादी स्तर शिक्षण केंद्रित ही होता है। शिक्षक अपने अनुसार सोचते हैं कि हम बच्चे को छात्र केंद्रित शिक्षा किस प्रकार दें। बच्चे को जिस शिक्षा की आवश्यकता है शिक्षक अपने अनुसार ही उसे पढ़ाएंगे, क्योंकि शिक्षक छात्रों के शुभचिंतक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93, शिक्षक का बर्ताव कैसा होना चाहिए? शिक्षक का जो बर्ताव है वह बहुत ही अच्छा होना चाहिए, आदर्शवादी होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा सेवन का शिक्षार्थी गणित में त्रुटियां करता है, एक शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? ऐसे बच्चे जो गणित में त्रुटि करते हैं उसे कहेंगे कि विकल्पात्मक पद्धति का प्रयोग करें, स्वयं त्रुटि का पता लगाने के लिए दोबारा करें। यानी जब तक बच्चे त्रुटि का पता खुद न लगाएंगे, त्रुटि को पहचानना उनके लिए मुश्किल रहेगा। बुद्धि लब्धांक के आधार पर विभिन्न समूहों में विद्यार्थियों का वर्गीकरण उसकी स्वगरिमा को घटा देता है, लेकिन शैक्षिक निष्पादन को प्रभावित नहीं करता। एक कक्षा में कुछ तेज बच्चे भी होते हैं, कुछ मंद बुद्धि भी होते हैं, कुछ औसत भी होते हैं। जब आप मंद बुद्धि बच्चे को अलग बैठा देंगे तो उसकी गरिमा को ठेस पहुंचेगा, लेकिन उसका जो शैक्षिक निष्पादन है उसको प्रभावित नहीं करेगा, क्योंकि आप कोई भी कदम उठा रहे हैं बच्चों के लिए ही उठा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96 रेवन का प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस परीक्षण डैश परीक्षण का उदाहरण है। रेवन ने जो परीक्षण दिया था यह सांस्कृतिक मुक्त बुद्धि लब्धांक परीक्षण का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा किसे माना जाता है? भाषा शिक्षण की जो प्रथम कक्षा होता है वो घर होता है, परिवार होता है। संवेग क्या है? 98 नंबर क्वेश्चन है, संवेग जो होता है या उत्तेजना या भाव में परिवर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 किसी भी बालक के मानसिक रूप में अस्वस्थ होने का क्या कारण है? कोई भी बालक मानसिक रूप से अस्वस्थ है, इसका कारण उसका पारिवारिक वातावरण भी हो सकता है, कक्षा का वातावरण भी हो सकता है, पास पड़ोस का वातावरण भी हो सकता है। कहने का मतलब है उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 100 है, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। शिक्षा का उद्देश्य केवल और केवल व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना है। लोग सोचते हैं कि हम पढ़ाई कर रहे हैं पैसा कमाने के लिए, परीक्षा पास करने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं, बल्कि उसका उपयोग जब तक आप अपने निजी जीवन में नहीं करेंगे शिक्षा का कोई महत्व नहीं है। दोस्तों ये थे 100 प्रश्न जो टेस्ट सीरीज 4 से लिए गए थे। अगर आप दक्षता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप कंप्लीट पीडीएफ या प्रिंटेड नोट्स हमसे प्राप्त कर सकते हैं। दक्षता परीक्षा के अतिरिक्त हम दूसरे सभी परीक्षाओं के नोट्स उपलब्ध कराते हैं, चाहे वो टीचिंग एग्जाम हो, चाहे बोर्ड एग्जाम हो, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, चाहे एंट्रेंस एग्जाम हो। इन सभी एग्जाम के नोट्स आप चाहे तो इंग्लिश मीडियम में भी प्राप्त कर सकते हैं, हिंदी मीडियम में भी प्राप्त कर सकते हैं, हम उर्दू मीडियम में भी नोट्स उपलब्ध कराते हैं। किसी भी नोट्स को प्राप्त करने के लिए आप हमसे संपर्क करें 7631314948 पर कॉल व्हाट्सएप करके। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं official at the rate teacher Ahmad dot com पर।